एक तरफ मदेपदेश सरकार प्रदेश के हर अस्पताल में रक्टरों को 9-4 बड़े तक उपस्थित रहने के आदेश जारी कर रही है तो वही दूसरी तरफ राइसेंजिली के साची विकास करण में एक ऐसा अस्पताल भी है जो हमिशब बंद रहता है यहां तेनाद करमचारी सिर्फ अपनी महीने में उपस्थिती दर्ज कराने भर आते हैं फिर भी इस अस्पताल में परशाशन के नजर नहीं पौसती है साची से चार किलो मीटर दूरी परस्थित ग्राम गुलगाओं में लगवा 25 वर्ष पुराना उपस्थिती के अंदर का भवर लाखों रुपे की लागर लगा कर खोला गया था ताकि इस शेत्र में लगवा 25 क्रामों को लोगों को प्रात्मी उपचार की सुर्दा महाया कर सके और इस अस्पताल में स्वासे कर्मियों को भी तेनाच किया गया था लेकिन स्वासे कर्मियों ने तो पिछले पांच सालों से इस अस्पताल का ताला तक नहीं खोला है इस अस्पताल है जा जिराउंग जिराओं तो चार पांच साल नहीं खुल दी या बागी होस्पीटल है जा पचीछ साल से लेकिन हमने कभी यह डाक्ट नही थे खा कमपांड नहीं देखा सिश्टर नहीं जेखी गो एक सिस्टर थी, तोो उसका काम था फील्ड का जाँ कूई उसका काम नहिंता है। वो फील्ड का काम करती ही थी गprat 15-10-14 गहां हुँते। अगर दौतव गोली देती भी किसी को तो पैसे लेती ही। कोल का मुल देती है। यह अस्पिताल से लागी देती थी इस बात कि हमें कोई जानकारी नहीं है अगर डाक्टर रहता तो चेक अप करता तो हमें मालू होता है कि जनता पकाल दवगोली मिलती है जान कोई नहीं आए भी लाज को लेकर आप लोगों किस तरह की समस्या होती है तो य्राज को पूरी समस्या है यहाँ दोसांची जाओ या भी जिदिसगायओ अवेते मिलता लोसजी जै नहीं जाओ नहीं है नहीं है सादन तो सादन प्रहीं न्युते पराहनी जाएं में आवीज पुच्छ पॉच्छ वाइब को नाजए होता है यह शर्टाल राङ्च भया धाक यह कोई इस नहीं खुला है पॉछ तुरु शब्से नहीं गवानगे यह हास्पुटेल हम पचीस साल के आय हुए यहां और कभू कभू पेल खुलता था आप बिल्कुल नहीं खुल रहा चार पांच छे साल से तो किस तरह की समस्य होती लाज को लिए कर अमने साची जाना पड़ता और साची में बहुत परिशानी पड़ती है कोई साधन मिल जात यह पाईसा तो आप बैसन डात पाईसा नहीं लोड जायां तो आपने अबी चन्तर इप टी मिली ओर जान रहा यह उजाए हैं कैसा मॉस्या हुर्या अब जब जाए कग भुल बासा को तो नहीं बन पड़ फटा जब दो कि अब जारा यंदें बन रहा है तो गयल मैं बेच सब जहां सरकार एक हो स्वास्त जेवां को बेहतर बनाने के लिए जाग ट्रू की ड्यूटी में सुबह नो से चार बड़ी तक लगा रही है बही राइसेंज जिले के साची के गुलगाओं में उप स्वास्त केंद्रे जो सिर्फ कागजों में चाल रहा है बिगत चार बरसों से उप स्वास्त केंद्र का ताला भी नहीं कुला है आपकी जानकारी में बात आई है तो अब आप क्या करवाई करेंगे मेरी जानकारी में अभी ये बात अपनोंक माध्यम साही है तुम इसमें दिखवाता हूँ जो भी लेवल का अधिकारी कर्मचारी दोश्यों को उसके खिलाफ करवा ही की जाबेगी लेटिस्ट न्यूस देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें